नमस्कार दोस्तों जैसरी कृष्मे स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल आत्मग्याम मैं पंडित अनुष्ति वारी आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं आपको करवा चौथ की पौराई प्रत कथा सुनाँगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी पसंद आए तो लाइक कीजी और हाँ कथा सुनने के लिए अंध तक बने रही हैं क्योंकि अधूरी कथा नहीं सुनी जाती है तो चलते हैं कथा की ओर बहुत समय पहले की बात है एक साहुकार के साथ बेटे और उनकी एक बहन थी सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थी यहां तक की वहाँ पहले उससे खाना खिलाते और बाद में सोयम खाते थी एक बार उनकी बहन ससुराल से माय के आई हुए थी साम को भाई जब अपना ब्यापार बंद कर घर आये तो देखा उनकी बहन बहुत ब्याकुल थी सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने का आगरह करने लगे लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवा चौत का निर्जल ब्रत है और वहाँ खाना सिर्फ चंद्रमा को देखकर उसे अर्ध देकर ही खा सकती है चूंकि चंद्रमा अभी तक निकला नहीं है इसलिए वह भूँख प्यास से ब्याकुलबूर की सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर पीपल के पेंड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है दूर से देखने पर वह ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतुर्थी का चांद उदित हो रहा हो इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि चांद निकल आया है तुम उसे अर्ध देने के बाद भोजन कर सकती हो बहन खुसी के मारे सीलियों पर चल कर चांद को देखती है और उसे अर्ध देकर खाना खाने बैठ जाती है वह पहला टुकड़ा मुह में डालती है तो उसे चीक आ जाती है दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसे उसमें बाल निकल आता है और जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुह में डालने की कोसिस करती है तो उसके पती की मृत्य का समाचार उसे मिलता है वह बौखला जाती है उसकी भावी उसे सच्चाई से आउगत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ करवा चोथ का ब्रत गलत तरीके से तूटने के कारंग देवता उससे नाराज हो गया है और उन्होंने ऐसा किया है सच्चाई जानने के बाद मिश्चे करती है कि वह अपने पती का अंतिम ससकार नहीं करेगी और अपने सतीत्त से उन्हें पुनर जीवन दिला कर रहेगी वह पूरे एक साल तक अपने पती के सव के पास बैठी रहती है उसकी देख माल करती है उसके उपर उबने वाली सुई नुमा घास को वह एकत्रित करती है एक साल बार फिर करवा चौथ का दिन आता है और उसकी सभी भावियां करवा चौथ का प्रत रखती हैं जब भावियां उससे आसिरवाद लेने आती हैं तो वह प्रतेग भावी से यंसुई ले लो पियस्वी दे तो मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो ऐसा आग्रह करती हैं लेकिन हर भावी उसे अगली भावावी से आग्रह करने का कहकर चली जाती हैं इस परकार जब छठे नमबर की भावी आती है तो वह करवा उससे भी यही बात दोहराती है यह भावी उसे बताती है कि चूंकि सबसे छोटे भाई की वज़े से उसका तूटा था अतह उसकी पतनी में ही सकती है कि वह तुम्हारे पती को दुबारा जीवित कर सकती है इसलिए जब वहद आये तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वहद तुम्हारे पती को जिंदा ना कर दे उसे नहीं छोने ऐसा कहकर वहद चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी सुहागिन बनने का आग्रह करती है लेकिन वहां टाल मरोली करने लगती है इसे देख करवा उन्हें जोर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिंदा करने के लिए कहती है भावी उससे छुडाने के लिए जोशती है खसोटती है लेकिन करवा उसे नहीं छोनती अंत में उसकी तपस्या को देख भाभी पसीच जाती है और अपनी छोटी अंगुली से चीर कर उसमें से अमरत उसके पति के मुग में डाल देती है करवा का पति तुरंत स्री गडेश स्री गडेश कहता हुआ उठता है इस प्रकार प्रभु करपा से उसकी छोटी भाभी के माध्यम से करवा को अपना सुहाग मिल जाता है तो दोस्तों करवा का विशेश महत्त हिंदु धर्म में तो है ही साथ ही अन्य देशों में भी इसका महत्त बढ़ता जा रहा है और इसकी करपा से आपके पती की लंबी आयू हो जाती है और आपके सुहाग की रच्छा हमेशा भगवान स्री गडेश करते हैं तो आखिर में हे स्री गडेश माग औरी जिस प्रकार करवा कुछ चिर सुहागन का वर्दान आपसे मिला है वैसा ही सब सुहागने को मिले ऐसा कामना करके अपना ब्रत आप बोल सकते हैं तो दोस्तों आसा करता हूँ कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी या दी गई कथा से आप संतुष्ठ होंगे अगर आप संतुष्ठ हैं तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलते हैं अगली कथा अगे साथ तब तक के लिए नमस्कार जैसरे किशिए